Hello friends, मैं student instrumental method of analysis BP701T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फोर में Gas Chromatography में इंस्ट्रूमेंटेशन ऑफ Gas Chromatography के बारे में बात करेंगे। ये इसका Part~1 है। इसमें हम लोग जो हमारा Carrier Gas Supply Units होती है उसके बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Sample Injection System के बारे में बात करेंगे और Separation Column के बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसके Part~2 में हम लोग इसके जो और कंपोनेंट हैं उनके बारे में यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा Gas Chromatography है उसके बारे में बात करते हैं तो इस वीडियो में हम लोग इसके इंस्ट्रूमेंटेशन के बारे में बात करेंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो Gas Chromatography में हम लोग इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं उसको हम लोग सिंपली यहाँ पे गैस क्रोमेटोग्राफ्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो हमारे हर प्रकार के जो हमारे Gas Chromatography के इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो हमारे GLC के लिए हों, Gas Liquid Chromatography के लिए हों या हमारे GSC के लिए हों, Gas Solid Chromatography के लिए हों, उनमें हम लोग यहाँ पे बेसिकली उसके अंदर छः कंपोनेंट हमारे होते हैं। तो अगर हम लोग इन कंपोनेंट्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा सबसे पहला कंपोनेंट है वो सिंपली हमारा Carrier Gas Supply Units यहाँ पे कहलाता है। इसमें एक हम लोग जो हमारी कैरियर गैस है जिसको हम लोग एज ए मोबाइल फेज अपने Gas Chromatography में यूज़ करते हैं उसको हम लोग इसमें लेने का काम करते हैं और इसको हम लोग यहाँ पे एक हाई प्रेशर पे मेंटेन करने का काम करते हैं। और इसकी हमारे कॉलम में जो डिलीवरी होती है वो वहाँ पे जो है तेज़ी से हो और वो एक वहाँ पे रिप्रोड्यूसिबल रेट से हो, उसको भी हम लोग सिंपली अपने जो हमारा यहाँ पे Gas Supply Units है उसमें इंश्योर करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे अगला यहाँ कंपोनेंट है वो हमारा जो Sample Injection System है वो यहाँ पे होता है। इसमें हम लोग जो भी हमारे सैंपल हैं जो कि या तो गैसियस फॉर्म में है या वहाँ पे उनको हम लोग जो है वेपोराइज फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, उनको हम लोग अपने कॉलम्स के अंदर यहाँ से इंट्रोड्यूस करने का काम करते हैं, डालने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारी अगली यहाँ पे जो अगला कंपोनेंट है वो हमारा जो होता है Separation Columns, वो यहाँ पे सिंपली होते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग अगले कंपोनेंट के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग एक या एक से अधिक जो हमारे डिटेक्टर्स होते हैं उनको सिंपली हम लोग अपने Gas Chromatography में यूज़ करते हैं। उसके बाद अगला जो हमारा कंपोनेंट है ये भी ये हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो कि हमारा कहलाता है थर्मोस्टेट चैम्बर्स को हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं, जिससे कि हम लोग टेम्परेचर को अपने हिसाब से प्रॉपरली यहाँ पे जो वो रेगुलेट अपने कॉलम के अंदर और अपने जो डिटेक्टर्स हैं उनके अंदर हम लोग कर पाएँ, उसके लिए हम लोग यहाँ पे थर्मोस्टेट चैम्बर्स को उपयोग करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा जो जो अगर हमारा जो सैंपल है वो अगर लिक्विड फॉर्म में है तो फिर उसको हमें वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करने की आवश्यकता होती है, उसको एक हमें वहाँ पे प्रॉपर टेम्परेचर देने की आवश्यकता होती है, जिसके लिए हमें थर्मोस्टेट चैम्बर की यहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है। और इसमें जो हमारा यहाँ पे अंतिम कंपोनेंट है वो हमारा यहाँ पे जो एम्पलीफिकेशन और हमारे वो रिकॉर्डिंग के सिस्टम्स होते हैं वो सिंपली यहाँ पे होते हैं। तो ये इसका पार्ट है वन। इसमें हम लोग जो हमारा होता है वो Carrier Gas Supply Unit है उसके बारे में बात करेंगे, हमारा Sample Injection System के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे जो हमारा Separation Columns होते हैं उनके बारे में हम लोग यहाँ पे इस वीडियो में बात करेंगे। अगला जो हमारा इसका Part~2 आएगा उसमें हम लोग हमारे जो और कंपोनेंट हैं इनके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो आइए हम लोग सबसे पहले इसके डायग्राम को देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को अच्छे से क्लियर होगा। तो इसमें जो हमारी सबसे पहली यूनिट होती है वो हमारी सिंपली गैस सप्लाई की जो यूनिट है वो यहाँ पे होती है। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे जो हमारे फिल्टर ड्रायर्स हैं उसको यहाँ पे अटैच करते हैं। यहाँ पे फिर हम लोग जो हमारा प्रेशर है उसको प्रॉपरली कंट्रोल करने के लिए एक यहाँ पे जो प्रेशर कंट्रोलर है उसको अटैच करते हैं। जो भी हमारा प्रेशर है वो वहाँ पे कितना है उसको मेंटेन करने के लिए हम लोग एक यहाँ पे प्रेशर गॉज को उपयोग करते हैं। प्रेशर को मेज़र करने के लिए हम लोग प्रेशर गॉज को यहाँ पे उपयोग करते हैं। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे गैस है उसका जो हमारा फ्लो रेट है उसको मेंटेन करने के लिए हम लोग एक फ्लो मीटर को भी यहाँ पे सिंपली इंट्रोड्यूस करते हैं। उसके बाद में हमारी जो अगली यहाँ पे असेंबली है वो हमारी सैम्पलिंग यूनिट सिंपली कहलाती है और इसको भी हम लोग एक जो हमारा फिक्स टेम्परेचर है उसके ऊपर मेंटेन करने का काम करते हैं, जिससे कि जो भी हमारे सैम्पल्स हैं वो यहाँ पे वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, उसके लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। हमारा जो सैम्पलिंग यहाँ पे यूनिट है उसके जस्ट बाद में हमारा जो कॉलम्स होते हैं जिनके अंदर हम लोग स्टेशनरी फेज को पैक करने का काम करते हैं वो इस प्लेस पे होते हैं। ये हमारे अलग अलग शेप के और अलग अलग लेंथ के यहाँ पे हो सकते हैं और इसको भी हम लोग एक जो थर्मोस्टेट है या जो ओवन है उसके अंदर मेंटेन करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे इसके बाद की यूनिट है वो हमारे जो डिटेक्टर्स है वो कहलाते हैं। इनको भी हम लोग एक ओवन या थर्मोस्टेट चैम्बर में मेंटेन करने का काम करते हैं। और अंतिम जो हमारी यहाँ पे यूनिट है वो हमारे एम्पली जो हमारे एम्पलीफायर्स हैं या जो हमारा होता है रिकॉर्डिंग का सिस्टम वो सिंपली यहाँ पे होते हैं। इनको हम लोग सिंपली जो रिकॉर्डर्स हैं उनके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे इसका जो पहला कंपोनेंट है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा जो होता है Carrier Gas होता है उसको हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं। सिंपली कह सकते हैं Carrier Gas Supply Unit को हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो अगर हम लोग जो डायग्राम है उसमें यहाँ पे वो देखें तो हमारी जो इतनी यहाँ पे असेंबली है, हमारा जो होता है यहाँ पे जो सैम्पलिंग यूनिट है उसके पहले की हमारी जितनी भी असेंबली है ये सब हमारा यहाँ पे Carrier Gas Supply Unit के नाम से इनको इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा Carrier Gas Supply की यूनिट है उसमें हमारी क्या-क्या चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं, तो इसमें हम एक यहाँ कह सकते हैं कि जो लार्ज गैस टैंक है जिसके अंदर हमारी जो होता है हमारा मोबाइल फेज है जिसको हम लोग गैस यूज करते हैं वो यहाँ पे कंप्रेस फॉर्म में इसके अंदर रहती है, फिल्ड रहती है, उसको हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं। उसके बाद में जो हमारी अगली यहाँ पे असेंबली इसमें होती है वो हमारी जो होती हैं मॉलिकुलर सीव्स, उनको हम लोग सिंपली यहाँ पे उपयोग एक तरह से करते हैं, या कह सकते हैं कि जो हमारे फिल्टर ड्रायर्स हैं उनको सिंपली हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं, जिससे कि एक हम लोग वहाँ पे जो ड्राई और हमारी फिल्टर्ड गैस है वो हमारे कॉलम के अंदर इंट्रोड्यूस हो, उसके लिए हम लोग इसको सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि जो भी हम लोग गैस के टैंक वगैरह यूज़ करते हैं तो उसमें से कुछ इम्प्योरिटीज़ आ सकती हैं, या जो भी हमारी गैस है अगर उसके अंदर कोई इम्प्योरिटी है तो उसको भी वहाँ से रिमूव करने के लिए हम लोग फिल्टर ड्रायर्स को सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। और गैस के अंदर अगर कोई मॉइस्चर है तो उसको भी हटाने के लिए हम लोग यहाँ पे फिल्टर ड्रायर्स को सिंपली यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगली जो हमारी यहाँ पे यूनिट है वो कहलाता है हमारा दैट इज कॉल्ड द कहलाता है प्रेशर कंट्रोलर। सिंपली हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं, ये हमारे गैस के प्रेशर को कंट्रोल करने का सिंपली यहाँ पे काम करता है। उसके बाद में अगला जो हमारा यहाँ पे है यूनिट वो हमारा कहलाता है दैट इज कॉल्ड द कहलाता है प्रेशर गॉज हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं। ये हमारा जो प्रेशर है वहाँ पे कितना है उसको इंडिकेट करने का सिंपली काम करता है। उसके बाद में अगर हम लोग अंतिम यूनिट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो गैस का फ्लो का रेट होता है, या हम कह सकते हैं कि हमारे जो गैस है उसके फ्लो को प्रॉपरली वो रेगुलेट यहाँ पे वो करने के लिए हम लोग जो हमारा होता है कह सकते हैं कि जो फ्लो रेट का कंट्रोल है उसको हम लोग सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं कि एक यहाँ पे जो भी हमारा रिक्वायर्ड फ्लो रेट है उसके थ्रू ही हमारी जो मोबाइल फेज है हमारे कॉलम के अंदर इंटर हो, उसके लिए हम लोग यहाँ पे जो फ्लो मीटर्स हैं उनको सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो अगर हम लोग गैसेस के बारे में बात करते हैं कि कौन कौन सी गैसेस हम लोग Gas Chromatography में अधिकतर उपयोग करते हैं, तो यहाँ पे जो हमारे हाइड्रोजन गैस है उसको हम लोग उपयोग करते हैं, हमारी जो यहाँ पे हीलियम गैस है उसको यूज़ करते हैं, वो नाइट्रोजन को हम लोग उपयोग करते हैं, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड को उपयोग करते हैं, जो हमारा आर्गन है उसको भी उपयोग करते हैं, और एयर को हम लोग सिंपली यहाँ पे एज ए Carrier Gas अपने Gas Chromatography में यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग इन गैस के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारी हाइड्रोजन गैस होती है उसके हमारे काफ़ी सारे एडवांटेज होते हैं कि इसकी जो डेंसिटी है वो काफ़ी कम होती है, इसकी जो हमारी थर्मल कंडक्टिविटी है वो भी हमें काफ़ी अच्छी देखने को यहाँ पे प्राप्त होती है। बट इसके कुछ ड्रॉबैक भी हैं कि ये हमारे जो हमारे अनसेचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं उनसे हाइड्रोजन गैस रिएक्ट यहाँ पे कर जाती है, और जो हाइड्रोजन हमारी गैस है वो यहाँ पे होती है इनफ्लेमेबल होती है, और ये इससे हमें जो एक्सप्लोजन है वो सिंपली देखने को प्राप्त होता है। तो यहाँ पे हमारे जो हाइड्रोजन गैस है उसके कुछ एडवांटेज भी हैं और कुछ डिसएडवांटेज भी यहाँ पे होते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग हीलियम के बारे में बात करते हैं तो ये हमारी जो कह सकते हैं सेकंड बेस्ट गैस है वो यहाँ पे होती है, बट ये थोड़ा एक्सपेंसिव यहाँ पे होती है। उसके बाद में अगर हम लोग नाइट्रोजन के बारे में बात करते हैं तो ये ये एक्सपेंसिव तो यहाँ पे कह सकते हैं वो नहीं होती है, बट इसकी जो सेंसिटिविटी है वो यहाँ पे हमारे इक्विपमेंट की जो सेंसिटिविटी है अगर हम लोग नाइट्रोजन गैस को यूज़ करते हैं तो वो हमें रिड्यूस होते हुए देखने को मिलती है। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि अधिकतर हम लोग कौन सी गैस को अपने Gas Chromatography में यूज़ करते हैं तो जो हमारी हीलियम है उसको हम लोग अधिकतर यहाँ पे जो है उपयोग करते हैं। हम लोग इसको इसलिए यहाँ पे उपयोग करते हैं कि इसकी जो हमारी थर्मल कंडक्टिविटी है वो भी हमें एक्सीलेंट देखने को मिलती है, काफ़ी अच्छी थर्मल कंडक्टिविटी इसकी होती है। ये जो हमारे अलग अलग कंपोनेंट हैं उनके साथ में यहाँ पे इनर्ट होता है। उसके बाद में इसकी डेंसिटी भी काफ़ी कम होती है और इसमें हमें एक अच्छा फ्लो रेट अपने गैस का देखने को मिलता है, इसीलिए हम लोग अधिकतर अपने Gas Chromatography में हीलियम को प्रेफर करते हैं। तो अगर हम लोग बात करते हैं कि हमारी जो यहाँ पे कैरियर जो गैस हम लोग अपने Gas Chromatography में as a mobile phase use करते हैं उसमें उसको हम लोग किन किन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं जब हम लोग इनको सेलेक्ट करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो ये क्या है, it should be inert. ये हमारे जो भी सैंपल है उनके साथ में रिएक्ट नहीं करनी चाहिए। ये हमारी पहली प्रॉपर्टी हमारे Carrier Gas में होनी चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो ये जो भी हम लोग वहाँ पे हमारा जो हमारे वो डिटेक्टर्स हैं उनके साथ में प्रॉपरली हमारी गैस सूटेबल होनी चाहिए और जो भी हम लोग सैंपल यहाँ पे कर रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, उसके साथ में भी ये प्रॉपरली सूटेबल होना चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग अगली प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं तो ये आसानी से अवेलेबल जो होनी चाहिए, इन द हाई प्योरिटी ये हमें आसानी से मिल जानी चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो it should give best column performance, और इससे हमें अच्छा कॉलम जो परफॉर्मेंस है मीन्स अच्छा Separation हमें इस गैस से देखने को प्राप्त होना चाहिए। उसके बाद में ये जो है सस्ती भी होनी चाहिए। और अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें हमारा जो जो हमारा फायर का रिस्क है या एक्सप्लोजन का हमारा हजार्ड है वो हमें इसमें कम से कम देखने को प्राप्त होना चाहिए। इसमें किसी भी प्रकार का वहाँ पे आग लगने का रिस्क नहीं होना चाहिए या हमारे इक्विपमेंट में जो एक्सप्लोजन वगैरह ना हो उसका भी हमें यहाँ पे वो इस तरह की होनी चाहिए। तो अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे हीलियम है वो और सब चीज़ों को यहाँ पे एक तरह से फुलफिल करता है, बट वो थोड़ा सा चीप यहाँ पे वो नहीं होता है, वो थोड़ा कॉस्टली होता है। इसीलिए हम लोग जो हमारा हीलियम है उसको अपने Gas Chromatography में प्रेफर करते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा Sample Injection System है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग Sample Injection System के बारे में बात करते हैं तो इस प्लेस पे क्या होता है कि जो भी हमारा कॉलम है उसके जस्ट यहाँ पे पहले हम लोग जो हमारा यहाँ पे होता है कह सकते हो सैम्पलिंग सिस्टम है उसको उपयोग करते हैं, या उसको हम लोग यहाँ पे इंजेक्शन पोर्ट के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो भी हमारा यहाँ पे होता है Carrier Gas Supply Unit, उसके बाद में हम लोग अपने जो हमारा यहाँ पे सैम्पलिंग सिस्टम है या इंजेक्शन पोर्ट है उसको हम लोग वहाँ पे अटैच करते हैं और उसके बाद में फिर हम लोग कॉलम को सिंपली यहाँ पे अटैच करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं तो जो भी हमारा यहाँ पे होता है इंजेक्शन का पोर्ट होता है उसके साथ में हम लोग एक जो ओवन है उसको सिंपली यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि जो भी हमारा वहाँ पे होता है सैंपल वो वहाँ पे जो वेपर की स्टेट है उसमें मेंटेन हो, इसके लिए हम लोग यहाँ पे ओवन को उपयोग करते हैं। और इसमें हम लोग जो हमारा ओवन है उसका टेम्परेचर इस तरह से मेंटेन करते हैं कि जो भी हमारा सैंपल यहाँ पे है उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है उससे अप्रॉक्सीमेटली 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड ऊपर ही वहाँ पे टेम्परेचर हो, ऐसे टेम्परेचर को हम लोग मेंटेन करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे आसान तरीके से बात करें तो अगर हमारा जो हमारा कंपोनेंट है उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो वहाँ पे अगर 60 डिग्री सेंटीग्रेड है तो हम लोग अपना जो हमारा वहाँ पे है ओवन उसमें टेम्परेचर जो मेंटेन करेंगे वो approximately 80 to 85 degree centigrade temperature हम लोग वहाँ पे मेंटेन करने का सिंपली काम करते हैं। हाँ, तो अगर हम लोग यहाँ पे Sample Injection System के बारे में बात करते हैं तो अगर हमारा जो सैंपल है वो गैसियस है, मीन्स वो गैसियस स्टेट में है, तो उस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है गैस टाइट हमारी हाइपोडर्मिक निडल्स होती हैं उसको सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं अपने गैसियस सैंपल को अपने कॉलम में इंट्रोड्यूस करने के लिए, डालने के लिए। और इसके अगर कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं तो इसकी जो हमारी कैपेसिटी है वो यहाँ पे 0.5 से 10 एम एल की कैपेसिटी के हम लोग हाइपोडर्मिक निडल्स को सिंपली यहाँ पे यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगर हमारा जो सैंपल है वो लिक्विड स्टेट में है, हमारा जो सैंपल है वो अगर यहाँ पे लिक्विड है तो उस कंडीशन में हम लोग जो हमारे होते हैं यहाँ पे कह सकते हैं माइक्रो हमारे वो सिरिंजेज हैं उनको सिंपली हम लोग उपयोग करते हैं। और अगर इसकी कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं तो इसकी जो कैपेसिटी है वो यहाँ पे 0.1 से 100 माइक्रो लीटर की कैपेसिटी के माइक्रो सिरिंजेस को हम लोग सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है Separation Column उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा Separation Column है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारे Gas Chromatography के इंस्ट्रूमेंट का जो हार्ट है वो सिंपली यहाँ पे होता है, क्योंकि हमारा जो वहाँ पे कॉलम है वो जितना ही अच्छा होगा उतना ही हमें अच्छा Separation यहाँ पे देखने को प्राप्त होगा। तो अगर हम लोग जो हमारे यहाँ पे कॉलम्स हैं उनके बारे में बात करते हैं तो ये जो हमारे यहाँ पे कॉलम्स हैं वो हमें जो हमारे अलग अलग शेप्स और साइज के देखने को प्राप्त होते हैं। इनमें अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे होता है यूट्यूब टाइप के हमारे कॉलम्स हैं उनको भी हम लोग उपयोग करते हैं। और इसमें जो हमारा जो होता है वो कोलाइडल हमारा हेलिक्स का टाइप है उसके भी हम लोग यहाँ पे कॉलम्स को उपयोग करते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग जो हमारा होता है कोलाइडल हेलिक्स उसके बारे में बात करते हैं तो ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ये कुछ हमारा जो कोलाइडल हेलिक्स है उसका यहाँ पे स्ट्रक्चर होता है। इस टाइप के कॉलम को हम लोग प्रेफर करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि ये जो हमारे कॉलम्स हैं ये किस चीज़ के बने हुए होते हैं तो इनको हम लोग अधिकतर जो हमारे होते हैं कॉपर का हमारा मटेरियल है उसका यूज़ करते हैं, स्टेनलेस स्टील के कॉलम्स को यूज़ करते हैं, जो हमारा एल्युमिनियम के कॉलम्स हैं उनको यूज़ करते हैं, ग्लास के कॉलम्स को भी उपयोग कर सकते हैं, जो हमारे वो नाइलॉन्स हैं उनके कॉलम्स को भी यूज़ कर सकते हैं, या जो हमारे सिंथेटिक प्लास्टिक्स वगैरह हैं उनके भी कॉलम्स को हम लोग सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। अब हम लोग जो हमारे कॉलम्स हैं वो कितने प्रकार के होते हैं उसके टाइप्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे कॉलम्स हैं उनके बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली हमें दो प्रकार के देखने को मिलते हैं। अगर हम लोग जो हमारा इसमें एक टाइप है वो हमारे जो पैक्ड कॉलम है वो यहाँ पे होते हैं और इसका जो हमारा दूसरा टाइप है वो हमारे जो कैपिलरी कॉलम्स हैं वो सिंपली यहाँ पे होते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे पैक्ड कॉलम है उनके बारे में बात करते हैं तो अगर हम लोग जो हमारा GLC है उसके बारे में बात करते हैं, Gas Liquid Chromatography के बारे में बात करते हैं, तो वहाँ पे हम लोग जो भी हमारे यहाँ पे होते हैं फाइनली हमारे वो डिवाइडेड और यहाँ पे कह सकते हैं इनर्ट जो हमारा सॉलिड सपोर्ट का मटेरियल है उससे हम लोग डेंसली यहाँ पे डेंसली अपने कॉलम को पैक करने का काम करते हैं। और इसमें हम लोग अधिकतर जो हमारा होता है डायटोमेसियस अर्थ है उसको यहाँ पे सिंपली उपयोग करते हैं। और उसके बाद में फिर इसको हम लोग उसको वहाँ पे जब अच्छे से हम लोग वहाँ पे पैक कर देते हैं तो फिर जो हमारा वहाँ पे लिक्विड स्टेशनरी फेज है उससे उसको हम लोग सिंपली कोटेड करने का काम करते हैं। फिर उसके अंदर हम लोग लिक्विड स्टेशनरी फेज को सिंपली डालने का काम करते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे GSC के बारे में बात करते हैं, जो हमारा Gas Solid Chromatography है उसके बारे में बात करते हैं, तो इस कंडीशन में हम लोग जो भी हमारे यहाँ पे होते हैं एड्सॉर्बेंट होते हैं उनको हम लोग अपने कॉलम के अंदर यहाँ पे सिंपली पैक करने का काम करते हैं, या जो हमारे यहाँ पे कह सकते हैं कि पोरस जो पॉलीमर्स होते हैं जिसको हम लोग अपने Gas Solid Chromatography में अपने कॉलम्स को पैक करने के लिए यूज़ करते हैं उसको सिंपली अपने कॉलम में पैक करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे यहाँ पे पैड कॉलम है उनकी कॉलम की लेंथ के बारे में बात करते हैं तो ये अप्रॉक्सीमेटली हमें जो एक दशमलव पाँच से दस मीटर के कॉलम्स को हम लोग सिंपली यहाँ पे यूज़ करते हैं। अगर हम लोग इसका जो इंटरनल डायमीटर है उसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा इंटरनल डायमीटर है वो अप्रॉक्सीमेटली दो से चार एम एम का इंटरनल डायमीटर के कॉलम्स को हम लोग सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारा कैपिलरी कॉलम है उसके बारे में बात करते हैं तो इसकी जो हमारी लेंथ है वो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली वो दस से हंड्रेड मीटर के हम लोग यहाँ पे जो हमारे कैपिलरी कॉलम्स हैं उनको सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। अगर इसके इंटरनल डायमीटर के बारे में बात करते हैं तो ये यहाँ पे हमारा जीरो पॉइंट वन से जीरो पॉइंट फाइव एम एम के इंटरनल डायमीटर के कॉलम्स को हम लोग सिंपली यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे पैक्ड जो यहाँ पे कॉलम है उसके बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारी यहाँ पे वो लेंथ है उसके कंपेरिजन में हमारा जो यहाँ पे होता है कैपिलरी कॉलम उसकी लेंथ हमें ज़्यादा जो है देखने को प्राप्त होती है। बट अगर अगर इंटरनल डायमीटर के बारे में बात करते हैं तो जो हमारे यहाँ पे होते हैं पैक्ड हमारे कॉलम्स हैं उनका इंटरनल डायमीटर हमें यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलता है और हमारा जो यहाँ पे कैपिलरी कॉलम है उसका इंटरनल डायमीटर यहाँ पे काफ़ी कम होता है। ये हमारा जो पैक्ड कॉलम है उससे काफ़ी पतले यहाँ पे होते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे कैपिलरी कॉलम के बारे में बात करते हैं तो ये अगेन दो प्रकार के होते हैं। इसमें जो हमारा सबसे पहला है that is called the wall coated जो कॉलम्स हैं वो यहाँ पे होते हैं और जो दूसरा है that is called the support coated columns यहाँ पे होते हैं। तो इनके बारे में भी हम लोग आगे यहाँ पे बात करेंगे।
तो इसमें जो हमारा सबसे पहला है जिसको हम लोग वॉल कोटेड कॉलम के नाम से इंडिकेट करते हैं, या इसको हम लोग जो हमारा वो डब्लू कोट कॉलम है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो ये हमारा क्या होता है, that is called the wall hello coated open tubular जो हमारे कॉलम्स हैं उनको हम लोग जो हमारा होता है डब्लू कोट उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग वॉल कोटेड हमारे जो ओपन ट्यूबलर कॉलम्स होते हैं उनके बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारी कैपिलरी जो ट्यूब होती है उसकी जो हमारी अंदर की वहाँ पर कह सकते हैं कि वॉल होती है उसको हम लोग अपने लिक्विड स्टेशनरी फेज से वहाँ पे सिंपली कोट करने का काम करते हैं। वहाँ पे हम लोग जो भी हमारा जो वहाँ पे ट्यूब्स हैं उनके अंदर का जो हमारा स्पेस है उसको हम लोग लिक्विड स्टेशनरी फेज से हल्का सा भिगोने का वहाँ पे सिंपली काम करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे होता है सपोर्ट कोटेड हमारा कॉलम होता है, हमारा जो यहाँ पे एस कोट कॉलम है, अगर उसके बारे में बात करते हैं इसमें जो हमारी कैपिलरी है उनका जो हमारा इंटरनल वॉल होता है उसमें उसको हम लोग यहाँ पे जो हमारे वो थिन लेयर ऑफ हमारा सपोर्टिंग मीडियम है उससे सिंपली यहाँ पे लाइंड करने का काम करते हैं। हल्का सा जो भी हमारा वहाँ पे जो हमारी कैपिलरी की अंदर की वॉल है उसमें हम लोग एक अपने जो हमारा सॉलिड सपोर्ट है उसको हल्का सा कोट करने का काम करते हैं। और इसमें भी हम लोग जो हमारा होता है वो डायटोमेसियस अर्थ उसको सिंपली यहाँ पे हम लोग उपयोग करते हैं। इसमें जो हमारा स्टेशनरी फेज होता है उसको हम लोग ये जो हमारी लेयर है उसके ऊपर सिंपली एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। या सिंपली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो भी हमारा सपोर्टिंग यहाँ पे मटेरियल है जो कि सॉलिड है और जो हमारा स्टेशनरी यहाँ पे फेज है जो कि हमारा लिक्विड है, तो उस जो हमारा सॉलिड है उसके ऊपर हम लोग लिक्विड को वहाँ पे एब्जॉर्ब कर देते हैं और उसके बाद में जो हमारा कैपिलरी है उसकी जो अंदर की वॉल है उसके ऊपर उसकी एक थिन लेयर सिंपली हम लोग हम लोग बना देते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि हमारे यहाँ पे जो हम लोगों ने तीन कॉलम के बारे में बात किया उनमें जो हमारी इफिशियंसी है वो किस में हमें ज़्यादा देखने को मिलती है, तो जो हमारा यहाँ पे होता है एस कोट हमारा जो कॉलम है उसकी जो इफिशियंसी है वो हमें जो हमारा वो डब्लू कोट यहाँ पे कॉलम है उससे कम इफिशियंसी देखने को प्राप्त होती है। और अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे पैक्ड कॉलम है और कैपिलरी कॉलम है उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे यहाँ पे होते हैं कैपिलरी कॉलम्स होते हैं उनकी इफिशियंसी हमें पैक्ड कॉलम से ज़्यादा सिंपली यहाँ पे देखने को मिलती है। तो आइए इसको हम लोग डायग्राम से देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो अगर हम लोग ये जो हमारा डायग्राम है इसके बारे में बात करते हैं तो ये जो हमारा यहाँ पे कॉलम है वो यहाँ पे सिंपली हमारा जो पैक्ड कॉलम है वो यहाँ पे होता है। और अगर हम लोग इसके इंटरनल डायमीटर के बारे में बात करते हैं तो ये हमारा एक एम एम से हमें सिंपली हम कह सकते हैं कि ज़्यादा देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं कि जो हमारे यहाँ पे होते हैं एस कोट हमारे जो कॉलम्स हैं अगर उनके बारे में बात करते हैं जिसको हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि ये हमारे होते हैं कह सकते हैं कि पोरस लेयर ओपन ट्यूबलर जो कॉलम्स हैं जिसको हम लोग प्लॉट से भी इंडिकेट करते हैं, अगर उसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा इंटरनल डायमीटर है वो हमें यहाँ पे 320 से 530 माइक्रोमीटर का सिंपली देखने को मिलता है। और इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जो अंदर की वॉल है उसको अपने जो हमारा यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे होता है कह सकते हैं सॉलिड सपोर्ट है और जो हमारा एड्सॉर्बेंट है उससे एक थिन लेयर सिंपली यहाँ पे फॉर्म करने का काम करते हैं। और अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे होता है वॉल कोटेड हमारे कॉलम्स होते हैं या जो हम लोग यहाँ पे वो डब्लू कोट हमारे कॉलम्स होते हैं उसके इंटरनल डायमीटर के बारे में बात करते हैं तो ये हमारा अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड से फाइव थर्टी माइक्रोमीटर का होता है। और इसमें जो हमारा यहाँ पे होता है कह सकते हैं कॉलम का हमारा जो यहाँ इंटरनल एरिया है उसको हम लोग अपना जो हमारा वहाँ पे लिक्विड स्टेशनरी फेज है उससे सिंपली एक यहाँ पे उसकी थिन लेयर को फॉर्म करने का काम करते हैं। तो I think so जो भी हमारे यहाँ पे Gas Chromatography के हमारे कंपोनेंट हैं, तीन कंपोनेंट हैं, वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.